नमस्कार मैं हूँ विपिन सिंग और आज हम बात करेंगे जौनपूर जिला में चल रहे घटना करन के विचे में आप सभी ने एक वीडियो देखा होगा प्रधान संग के अध्यक्ष टाक्टर मनोज कुमार यादो का जो जौनपूर जिला के प्रधान संग के अध्यक्ष है उन्होंने काफी गंभीर आरोप लगाया है जौनपूर जिला के जिला अधिकारी दिनेश कुमार सिंग के उपर कि वो प्रधान लोगों को गलत सब्दों के साथ उनको संबोधित करते हैं उनका कहना है कि जिस तरीके से उन्होंने प्रधान लोगों को संबोधित किया है इससे जौनपूर जिले के 1749 ग्राम प्रधानों की भावना को काफी आथ पहुचा है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि उसी वीडियो में डाक्टर मनोस कुमार यादों ने चार बार एक बार दो बार नहीं बलकि चार बार गवार सब्द कहकर के जौनपूर जिला के लोकप्रिय जिलाअधिकारी दिने संबोधित किया हुआ है वो जौनपूर जिलाअधिकारी को नदिख्ता का पाठ पढ़ाते वक्त ये बात बिल्कुल भूल गया कि वो जिस सब्द का इस्तमाल कर रहे हैं वो भी एक गलत सब्द है और एक जिला के उच्च अस्तरी अधिकारी के उपर इस तरीके के सब्दों का प्रियोग करना बेहद निंदनी और दंडनी अभी है आपको बता दें कि प्रधान संके अधियक्ष का ये वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है और जिस प्रकार से उन्होंने जिला अधिकारी को पर आरोप प्रत्यारोप लगाते हुए मनरिगा कर्मियों के द्वारा काम न कराये जाने की धमकी दी है इससे प्रधानों में काफी खुसी का महौल है और उन्हें उमीद है कि अब उनका रहनुमा आगे आ करके जिला अधिकारी से उनकी लड़ाई लड़े जाते है आपको बता दें कि बीते दिनों में जौनपूर जिले में दंडात्मत कारवाई करते हुए जिला अधिकारी दिनेश कुमार सिंग न एक वीडियो बना करके अपना मैसेज लोगों तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं आपको बता दें कि जौनपूर जिले में काफी लंबे समय के बाद दिनेश कुमार सिंग जी के रूप में एक ऐसे जिला अधिकारी आए हैं जो वाकई गरीबों के रहनुमा हैं वो सही माह जाने में देखा जाए तो उचित कारवाई करते हुए गरीबों को न्याय दिलाने का जब काम कर रहे हैं तो ऐसे में प्रधानों की भावना को आहत पहुंचना तो जाहिर सी बात है आपको बता दें कि जौनपूर जिले में कई ऐसे प्रधान हैं जो खूब धांदली का ख दाया जिसकी सराना इन प्रधानों के द्वारा बारबार की जाती है आज जब जिला दिकारी महोदै सक्री रूप से जमीनी तोर पर दोड़ भाव कर रहे हैं कोविट नाइंटिन के इस महामारी के दौर में बिनेश कुमार सिंग जी को आप जाहतर समय लोगों के बीच पा प्रधान लोगों के उपर कारवाई कर रहे हैं लेकिन आपको बता दे कि जिले के 1749 प्रधानों में कई ऐसे प्रधान है जो खूब मन्रेगा के नाम पर खुली छूट के साथ लूट और खशूट करने में लगे हैं इसमें कोई भी संसय नहीं है आपको बता दे तलाब बत प्रधाने की धंकी दे रहे हैं ये कही न कहीं उनमें डर है जब ये काम कराएंगे ये बात कर रहे थे कि 182 रुपे के एविज में मन्रेगा के करमियों को मज़्दूरी मिलती है और काम करवाते हैं उन्होंने एक बात बहुत बड़ी बात थे ही कि मन्रेगा करनी जो होते हैं वो बड़े गरीब होते हैं जुगी जोपड़ियों में रहने वाले होते हैं उनके पास रोज की कमाई होती है रोज उनको कुवा खोजना होता है रोज पानी पीना होता है जब मन्रेगा का काम होता तो मन्रेगा का पेमेंट थोड़ा लेट आता है इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए लेकिन उन्होंने इतना बड़ा रहनुमा होने का जो तमगा दिया है प्रधानों के उपर उन्होंने कहा है कि वह 182 रुपे जो होते हैं डेली का वो मजदूरों को मन्रेगा का जो मन्रेगा मजदीरों के खाते में आता है यह उनसे निकल मढ ले लेकिन करणातर नाम HP के दवाले में पर जाता है ऐसे आरोप तरह तमाम प्रधानों के उपर लगेंहें तमाम साक्ष्ष हैं बावजुद उसके भी उन पे कारवाई नहीं होती, कई मंदेगा मजदूरों ने भी आरूप लगाया है कि हमारे खाते में पैसा आता है और पैसा पढ़ानों की द्वारा निकाल लिया जाता है मजदूरी के रूप में उन्हें मात सो दो सो रुपए दे करके बहका अपुसला दिया जाता है और वो मारे डर के घर से बाहर निकल के उस पे कारवाई करने के लिए नहीं जाते हैं जिससे दिनेश सिंग के रूप में जिला में जो जिला अधिकारी आए हैं उनके रूप में उन गरीब मजदूरों को एक आज जगी है उनको न्याय मिलेगा इस न्याय की लड़ाई को जब वो अपने रहनुमा जिलादिकारी के पास जाते हैं तो जिलादिकारी उस पे बिचार करते हुए जरूर दंडवात्मक करवाई करते हैं जिससे घवराय हुए ग्राम प्रधान जौनपूर जिले के खास करके ग्राम प्रधान इसके घवराय हुए हैं और मन्रेगा के मत से काम ना कराने की धम की दे रहे हैं आपको बता दें कि इन ग्राम प्रधानों के बीते तीन से चार साल के जो काम है इसकी पूरी पूरी जाच होनी चाहिए आखिर इन्होंने जब आज ये मजदूरी मन्रेगा के दौरा इस महामारी के दौर में मन्रेगा के दौरा ये मजदूरी नहीं कराने को तयार है क्योंकि इनको डर है कि ऐसे में अगर किसी ने भी एक सूचना लगा दी तो जिले में ऐसा जिलादिकारी मौजूद है कि इन पे तुरंत कारवाई हो जाएगी और इनको जेल जाना पड़ेगा इसी मंतरी जी जब आपसे प्रेस कांफरेंस करते हैं या जब बात करते हैं आपको मुखिया जी कहते हैं आपको मुखिया जी तो जिले भर के लोग कहते हैं आपके जो जनता जनारदन है वो भी आपको प्रधान जी कहकर संबोधित करते हैं चाहे वो सोचाले हो चाहे वो अगर आज के स्थिती में मैं बता रहा हूँ कि अगर सभी ग्राम सभाओं के सोचालेओं का केवल जाच कर लिया जाए तो कैये इसे ग्राम प्रधान होंगे जो जेल में होंगे कई प्रधान मंत्री आवाज के नाम पर भी अगर जाच करा दिया जाए सबी ग्राम सभाओं का तो तमाम ऐसे ग्राम प्रधान होंगे जो जेल में होंगे हाँ सबसे बड़ी बात जो हम कर रहे थे कि इन्होंने कहा था कि जो मनरेगा के मज़़ूर होते हैं वो गरीब जोपड़ों में रहने वाले मज़़ूर होते हैं लेकिन भाईसाब प्रधान संके अध्यक्ष जी दक्र मनोश कुमार यादो जी मैं आपको बता दूं कि तमाम गराम सभावों में ऐसे सम्मानित व्यक्ति भी मनरेगा के मज़़ूर हैं जो रहते तो 2-3-3 मनजिले के घरों में हैं जिनके घरों में सरकारी नौकरी भी है, सरकारी पेंशन भी आता है वो भी मनरेगा के मजदूर हैं जिनका भाई जिनका बाप सरकारी कर्मचारी है उनके बेटे भी मनरेगा ने हैं जिस काम का उस काम को सही प्रकार से निर्वाहित करें उसका क्रियानवे करें ताकि गरीब जनता और गरीब मजदूरों को उनका हक मिले राशन कार्ड की बात बता दे तो ग्राम सभाओं में तमाम ऐसे लोग गरीबी रेखा के नीचे जिवन यापन करते हैं जिनके घरों में चार पहिया है, बुलट है, ट्रेक्टर है, दो-दो मंजिला गर है, सरकारी पेंशन है पावजुद वो भी सरकारी राशन उठाते हैं आप इनकी जाज कराने के वज़ा है, आप दिलाजिकारी महोदय पर मिथ्यारूप लगाना बंद करेंगे